दोस्तों, आज हर एक मनुष्य मान सम्मान पाने की लालसा रखता है और कोशिश भी करता है। अगर आप भी मान सम्मान पाना चाहते हो तो तुरंत त्याग दो ये आदतें। और आओ सुने आज की चाणक्य नीति। आचार्य चाणक्य एक कुशल रणनीतिकार, कूटनीतिज्ञ और महान अर्थशास्त्री थे। उनकी गणना विश्व के श्रेष्ठतम विद्वानों में की जाती है। चाणक्य की बुद्धिमत्ता के कारण इन्हें विष्णुगुप्त व कौटिल्य भी कहा जाता था। इनको चाणक्य नाम अपने गुरु चणक से प्राप्त हुआ था। आचार्य चाणक्य द्वारा रचित चाणक्य नीति आज भी लाखों युवाओं का मार्गदर्शन करती है। चाणक्य नीति में धर्म, अर्थ और कर्तव्य के साथ साथ जीवन की विभिन्न महत्वपूर्ण नीतियों के बारे में विस्तार से बताया गया है। साथ ही उन्होंने कुछ ऐसी आदतों के बारे में बताया है जिनके कारण व्यक्ति को अपना अपमान का सामना करना पड़ता है। ऐसे में यदि आप हमेशा अपने सम्मान को बनाए रखना चाहते हैं तो तुरंत इन आदतों का त्याग कर देना चाहिए। चलिए जानते हैं आचार्य के अनुसार ऐसी कौन सी आदतें हैं जिन्हें तुरंत त्याग देना चाहिए। बातों को बढ़ा चढ़ा कर बोलना। चाणक्य नीति के अनुसार व्यक्ति को कभी भी बातों को बढ़ा चढ़ा कर नहीं बोलना चाहिए, क्योंकि जो लोग हर बात को बढ़ा चढ़ा कर बोलते हैं वे समाज में मजाक के पात्र बनते हैं। इससे लोग आपका सम्मान भी नहीं करते हैं। इसलिए तुरंत ही अपनी इस बुरी आदत का त्याग कर देना चाहिए। दूसरों की निंदा न करें। आचार्य चाणक्य कहते हैं, पीठ पीछे किसी की निंदा नहीं करनी चाहिए। जो लोग दूसरों की निंदा करते हैं उन्हें एक न एक दिन अपनी इस आदत की वजह से अपमान का सामना करना पड़ता है। इसलिए मनुष्य को तुरंत इस बुरी आदत का त्याग कर देना चाहिए। साथ ही ऐसे लोगों से दूरी बनाकर रखनी चाहिए जो दूसरों की निंदा करते हैं। न बोले झूठ। जो लोग झूठ बोलते हैं या फिर झूठ के सहारे जीवन में सफलता को प्राप्त करते हैं, उन उनको इस कारण अपमान का सामना करना पड़ता है। झूठ बोलकर प्राप्त की गई सफलता ज़्यादा दिनों तक नहीं टिकती है, क्योंकि सत्य एक न एक दिन सबके सामने आ ही जाता है। इसलिए इस बुरी आदत का त्याग तुरंत कर देना चाहिए।
लोभ न करें। आचार्य चाणक्य कहते हैं कि जब व्यक्ति लोभ में फंस जाता है तो उसका सुख और चैन गायब हो जाता है और व्यक्ति छोटी छोटी खुशियों का भी आनंद नहीं उठा पाता है। साथ ही ऐसे लोगों को कभी मान सम्मान प्राप्त नहीं होता है, इसलिए व्यक्ति को अपनी इस आदत का भी त्याग कर देना चाहिए। तो दोस्तों, आज की चाणक्य नीति आपको कैसे लग, कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना और चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर करना। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।